तो सर अब आपने पूरह हमें समझा दिये हैं। शेयरोrete होते कैंनेे आ गिया समझ मुंके सिर हम बच्पन साइए सुनते मेंे कि शेयरोडेस होता है कंपनी का इतने परशंट वालेक होता है जितने उटके पास शेयर्ष होता है जया बात करती हैं ! बिलकुल सही का है आपने, मगर इसका मताब ये नहीं है कि for example, आपने मेरी कंपनी के 500 share cream है, मंगर मेरी कंपनी ने तो 21,000 share विशु किये तो कितने पर संट आप मालिक है मेरी कंपनी के तो ऐसे- तो बोकिलच है में ये कहता हूँ, कि बेटा सुरिए तरूत पढ़ने पर आपसे राय ली जाएंगी सर अब हमें कम्प्लीटली तौर पर समझा गया है कि सर शेर ओडर्स कौन होते हैं सर मतलब एक बात और बताते हैं कि यहां बना हमारे पास आपने डिविडेट वर्ड बतायता है यह क्या होता है हमने आपसे पहले कावे नहीं सुना है बताने हैं अभी सिकाते हैं डिविडेट एक ऐसे चीज़ों जो एक कंपनी आपको प्रोवाइड करती है बले वो नुसान में जाए या फिर प्रॉफट में जाए सुनिएगा मेरी बात थोड़ी गौर्स है अभी हम थोड़ा केस को थोड़ा सा और टुिस्ट करने वाले हैं ताकि आपके लिए थोड़ से परिशानिया और पाजा करते हैं मतलब को इतनी असारी से आपके नमाग में बैठने वाली नहीं है मगर मैं हो ना मैं बिठा हूँ अब मैं अब, सबसे मेरे बात बड़े गौट सुनिएक आप ने पर कंपटी लिए यहंडे आपने मेरी कंपनी एक लाख रुबीं के शेयर्स incomodate और आपने एक हदार शेयर्स लिये वह सुनियेगा मेरी मात अब मेरी कंपनी लांस में जा चुकी है और आपको पैसा जो है वाप डूब गी है आप जो एक लाख के लिए थे वो आप दस्दार के होगे तो मतलब वैसे तो मुश्किल आप जिंदा भी रह पाएं मगर फिर भी आप जिंदा है कुछ करके जिंदा है तो अब मेरी कंपनी आपको कुछ डिविडेंट देगे अप यह सर डिविडेंट थोड़ा सा समझाया थोड़ा था और थोड़ा समझाया कि हमें दिमाग में और अच्छा पर देखें समझ में थोड़ा सा आया है तो अब देखें और समझ पर आया कि dividend एक value होती है कुछ percent जो आपको yearly basis पर दी जाती है आपकी shares की ratio के हिजाब से मिसाल के तौर पर आपने जो एक 1000 shares नहीं है मेरी company के उसकी वर्थ के उपर आपको हर साल dividend दिया जाए मगर इसके अंदर एक शर्त है अगर मेरी company बिल्कुल ही घाटे में जा चुकी है और अब बचने की कोई होगी तो मैं आपको एक रुपया देने का मेरा बदार में और अगर मेरी company के पास इतनी cv light line होगी तो मैं अपनी सारी चीज़े बेच किया आप लोगों के पैसे बदार आप तभी लोग के लिए पहला एक छूटा सा heart attack हाजर है वो यह है कि देखें आप लिए हमने फॉर्मुला तो पुरा समझे लिया है अब जरा तो रस सवाल भी ओकर तुरसा और सवाल आप लोगों के सामने आही रहा है पढ़नेगा मत बोलेगा प्लीज खुछ से पढ़ पढ़ने लोगों के लिए अब तक आप दो को फुर्स से समझाए कि हमने वैलियू कैसे बूट करनी है पाच्छा वान तू त्री फोर फाइव तक कर लिए अब नहीं देखने सबसे बहले करन्ट वैलियू के इंदर मैंने जो वैलियू को घरी करूट करेंगे वह हैं मेरी 24 जो हैं वाज़ पर्चीजिंग प्रैस के दर मैंने 20 वैलियो कोड़ की अभी तरह हमें शोंजाता हुआ हुँ दरहा वैलियो कोड़ कर रहे हैं ठर्ट नमर्ट पे हमारे पाँ जो डिविटेट ए उसके अंदर हमने कंपनी ने डिसाइड़ किया कि वह था हैं देने वाले हैं और नीचे जो तीन वैलियूस मैंने या लिखती डेटा मैंसे निकाल के मैंने टारिक पर समने वैलियूस रखती अब तरह आपको लेंगे कि कैसे हुआ कैसे आपने पूर्ट करती है खुद ही खुद ही आप करे जा रहा है मैं समझा रहे हैं भाई देखे मैं और सब्सक्राइब कर देखे जो हमने अपको एक अपनी के अग्जेंपल देखे आपने मेरे कंपनी के शिर्ट ने पर्चिया थे मगर आप नी जाट आपके उसका रेट गिर गया दिए मगर इस डेटा के हिससाब से जो आपने शेर परचीस करें हैं वो कम रेट में कि है वह आपका जो रेट है वो आगे जाके बढ़ गया जिस तरह आपको नदर आ रहोगा आपने 20 रुपी का शेर खरीदा है और अब जो शेर चल रहा है वो 24 रुपे का चल रहा है उसके ओपर आपको प्राफर तो हुए हुआ और आपको डिविडिट भी दिया जाएगा 4.50% आपके तो मज़े ही मज़े होने वाले हैं कि यह प्षारी वैले बुट कर दी मुंट्लिप्लाइए करके लास में 100% से जरूर करतीगा यहां करके लगा दिया है मैंने आपको परच्शन करने के यह एक वैल्यू करने का एक छोटा सा तरीका है जो मैंने आपको इस वीडियो के कराने की छोटी सी कोशिश की है अगर इसके पावजूद भी आपके माइन में कुछ ऐसे ख्यारात है कि सर हमें भी यह काम करना चाहिए जाकर हम फॉरें इंवेशने चाहिए हैं और ह